गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों स्टार्ट करते हैं SYNTHESIS Use of INFINITIVE के यूज़ से सीखते हैं हम। सबसे पहले समझ लेते हैं कि INFINITIVE होता क्या है। यूज ऑफ INFINITIVE पढ़ते हैं आज। तो बच्चों वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगाने से बनता है INFINITIVE। यह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उससे पहले अगर टू लगाते हैं तो ये INFINITIVE बन जाता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लगाने से, टू लगाने से बनता है। लिखते जाइए आप साथ के साथ। एग्जाम्पल देखिए, INFINITIVE का एग्जाम्पल देख लीजिए पहले। I shall go to market, मैं बाजार जाऊंगा। तो आगे मकसद बताया जाएगा किस लिए, टू बाई बुक्स, किताबों को खरीदने के लिए। तो पर्पज गिवन होता है तो उस पर्पज को हम टू से जोड़ देते हैं। एक और देखिएगा एग्जाम्पल, ही वर्क्स हार्ड, वो कठोर परिश्रम करता है। किस लिए करता है, पर्पज है आगे, तो टू से जोड़ दीजिए। टू पास हिज एग्जामिनेशन, अपनी परीक्षा को पास करने के लिए। अब देखिए बच्चों एक एग्जाम्पल देखिए, एडवर्ब टू में पढ़े थे जिस टाइप के सेंटेंस आपने। She is too weak to pass, she is too weak, वह बहुत कमज़ोर है। किस चीज़ के लिए, टू पास, पास करने के लिए। एक और देखिएगा एग्जाम्पल एडवर्ब टू का ही। The tiger was too old, tiger बहुत बूढ़ा था। किस लिए बूढ़ा था, टू रन फास्ट, तेज और दौड़ने के लिए। तो ये जो हम टू से अटैच कर रहे हैं, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज कर रहे हैं, ये INFINITIVE है। अब हम सिंथेसिस की बात करते हैं, एक्सरसाइज फोर देखते हैं, जहां दो सिंपल सेंटेंस गिवन होते हैं और उन सिंपल सेंटेंसेज को हम INFINITIVE की हेल्प से कंबाइन करेंगे, एक साथ जोड़ेंगे। देखिए एक्सरसाइज फोर का फर्स्ट सेंटेंस लिखा हुआ है बच्चों, I have only one servant, मैं केवल एक नौकर रखता हूँ। ही कुक्स माई फूड, वह मेरा भोजन बनाता है। तो मैं केवल एक नौकर रखता हूँ, क्यों रखता हूँ, किस लिए रखता हूँ, अपना भोजन बनवाने के लिए। तो कुक से पहले टू लगा देंगे। I have only one servant to cook my food, to cook my food, मैं अपना भोजन बनवाने के लिए केवल एक नौकर रखता हूँ। अब ये कंबाइन हो गए दोनों सेंटेंसेज, इसको सिंथेसिस बोल दिया हमने। अब सेकंड देख लीजिए आप, सेकंड सेंटेंस क्या दिया हुआ है।
She is going to Agra, वो आगरा जा रही है। क्यों जा रही है? अगला वाक्य पर्पज वाला होता है। She will attend a party, वह एक पार्टी अटेंड करेगी। तो वह एक पार्टी अटेंड करने के लिए आगरा जा रही है। इस तरीके से एक साथ जोड़ देंगे। अटेंड से पहले टू का प्रयोग कर लिया जाएगा। She is going to Agra to attend a party. She is going to Agra to attend a party. वो एक पार्टी अटेंड करने के लिए, वह एक पार्टी अटेंड करने के लिए आगरा। थर्ड देखो बच्चों, नेक्स्ट सेंटेंस देखिए। The hunter lay down, the hunter lay down, शिकारी लेट गया। अंडर ए ट्री, एक पेड़ के नीचे। अंडर ए ट्री, एक पेड़ के नीचे, शिकारी एक पेड़ के नीचे लेट गया। क्यों लेट गया? दूसरे में पर्पज लिखा हुआ है, देखिए। ही विश्ड टू रेस्ट, उसने आराम करने की इच्छा की। तो हम इसको कंबाइन कर देते हैं इन दो सिंपल सेंटेंसेज को। शिकारी आराम करने के लिए पेड़ के नीचे लेट गया। The hunter lay down under a tree to rest, आराम करने के लिए। ये INFINITIVE अटैच कर दिया पहले सेंटेंस में। The hunter lay down under a tree to rest. अब फोर देखिए, he is very poor, वह बहुत गरीब है। He is very poor, वह बहुत गरीब है। He can not pay college fees, वह कॉलेज की फ़ी पे नहीं कर सकता। तो वह कॉलेज की फ़ी पे करने के लिए बहुत गरीब है। वेरी को टू में बदल देंगे, T double O to adverb to में। He is too poor to pay college fee. Five देखिएगा, Payal went to Shimla, Payal Shimla गई। She wanted to see the snowfall, वो बर्फ़ का गिरना देखना चाहती थी, स्नोफॉल को देखना चाहती थी। तो पायल शिमला क्यों गई? अगले वाक्य में पर्पज लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है purpose? She wanted to see the snowfall, वो बर्फ, वो स्नोफॉल को देखना चाहती थी। तो टू सी द स्नोफॉल पहले वाक्य में अटैच कर दो। Payal went to Shimla, Payal Shimla गई, to see the snowfall, snowfall को देखने के लिए, गिरती बर्फ को देखने के लिए। अब सेंटेंस नंबर सिक्स की बात करते हैं बच्चों। देखिए अभिनव, went to Jaipur, Abhinav Jaipur गया। फिर दूसरा वाक्य है he wanted to get a job, वो एक वह एक नौकरी पाना चाहता था। He wanted to get a job. तो क्यों गया जयपुर? दूसरे में पर्पज लिखा है जी, नौकरी पाने के लिए। तो करिएगा कंबाइन दोनों को। अभिनव लिखो, Abhinav went to Jaipur to get a job. Abhinav went to Jaipur, Abhinav Jaipur गया टू गेट ए जॉब, एक नौकरी को पाने के लिए। सेवन देखिए बच्चों, Rupali works hard, she wants to top the college. Rupali कठोर परिश्रम करती है, शी वांट्स वह चाहती है, to top the college, college को टॉप करना। तो कॉलेज को टॉप करने के लिए रूपाली हार्ड वर्क करती है। क्यों करती है हार्ड वर्क? आगे पर्पज लिखा है, वो कॉलेज को टॉप करना चाहती है। तो जोड़िए इनको, कंबाइन करते हैं हम दोनों सेंटेंस को। Rupali works hard to top the college, Rupali college को टॉप करने के लिए हार्ड वर्क करती है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए eight, the farmer was very tired, किसान बहुत थका हुआ था। He could not walk on, वह चल नहीं सकता था। तो जब इनको कंबाइन करेंगे, किसान इतना थका हुआ था कि वह चल नहीं सकता था। The farmer was too tired, very को एडवर्ब टू में चेंज कर देंगे हम, टी डबल ओ टू, इसकी डिटेल पढ़ी है हमने एडवर्ब टू वाले टॉपिक में। The farmer was too tired, फिर INFINITIVE वाला टू लाइएगा, T O, to walk, to walk on. अब नाइन देखो बच्चों, Shalini went to the fair, Shalini मेले में गई थी। क्यों गई थी? दूसरे वाक्य में पर्पज लिखा हुआ है। She wished to buy a gold ring, वह एक गोल्ड रिंग खरीदने की इच्छा करती थी। She wished to buy a gold ring. अब इन दोनों को कंबाइन करिएगा। Shalini went to the fair to buy a gold ring. Shalini went to the fair, Shalini मेले में गई, to buy a gold ring, एक सोने की अंगूठी खरीदने के लिए। To buy a gold ring. Ten देखिए बच्चों, टेन में क्या लिखा है, दो सिंपल सेंटेंस दिए हैं। There are three questions left, तीन सवाल बचे हुए हैं।
तीन सवाल बचे हुए हैं, फिर दूसरा वाक्य I have to solve them मुझे उन्हें सोल्व करना है। तो सोल्व किए जाने के लिए तीन सवाल बचे हुए हैं। देखो सोल्व करना एक्टिव फॉर्म होती है इसकी और सोल्व किया जाना ये पैसिव फॉर्म होती है। तो टू के बाद बी लगा के वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देंगे हम। There are three questions left तीन सवाल बचे हैं। टू बी सोल्ड दैम ऐसे लिखिएगा, ये चेंज कर लेना, टू बी सोल्ड दैम उनको सोल्व किए जाने के लिए, ये पैसिव फॉर्म हो गई। अब नेक्स्ट सेंटेंस देख रहे हैं हम eleven. She is very intelligent, वह बहुत इंटेलिजेंट है। She can solve this sum, वह इस सम को सोल्व कर सकती है, इस सवाल को वह सोल्व कर सकती है। तो इस सम को सोल्व करने के लिए वह पर्याप्त इंटेलिजेंट है, जोड़िएगा इनको, वेरी को इनफ में बदल सकते हैं। She is intelligent enough to solve this sum, वह इस सम को सोल्व करने के लिए पर्याप्त इंटेलिजेंट है। वेरी को हमने इनफ में चेंज किया। ट्वेल्व देखना है बच्चों, टू बी सोल्ड हो जाएगा, enough to be solve this sum. Twelve देखिए, he is terrorist the court found this, वह एक टेररिस्ट है, कोर्ट ने ऐसा पाया। तो कोर्ट ने उसे एक टेररिस्ट पाया। कंबाइन कीजिए इसको। The court found him to be to be terrorist, the court found him to be terrorist, court ने उसे टेररिस्ट पाया। थर्टीन देखिए, my friend sent his son to Delhi, my friend मेरे मित्र ने, सेंट his son अपने बेटे को भेजा, टू दिल्ली दिल्ली, मेरे मित्र ने अपने बेटे को दिल्ली भेजा। He wanted to educate him, वह उसे एजुकेट करना चाहता था। तो एजुकेशन देने का काम कोई और करेगा, हम टू एजुकेट की पैसिव फॉर्म लिखेंगे जोड़ते हुए, टू बी एजुकेटेड बना लेंगे। My friend sent his son, मेरे मित्र ने अपने लड़के को भेजा, to Delhi Delhi to be educated, education दिलवाने के लिए। My friend sent his son To Delhi to be educated. ये INFINITIVE की पैसिव फॉर्म है बच्चों, टू के बाद बी लगाते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाती है। फोर्टीन देखिएगा, ही वर्कड हार्ड, उसने कठोर परिश्रम किया। He wanted to get good marks, वह अच्छे अंक लाना, अच्छे अंक प्राप्त करना चाहता था। He wanted to get good marks, वह अच्छे अंक प्राप्त करना चाहता था। करिएगा इसको कंबाइन करिए। He worked hard to get good marks, उसने कठोर परिश्रम किया टू गेट गुड मार्क्स, अच्छे अंक पाने के लिए। अब फिफ्टीन देखिएगा, I have fifteen, sentence number fifteen. Fifteen में लिखिए बच्चों, आई हैव ए बाइक, मेरे पास एक बाइक है। I want to sell it, मैं इसे बेचना चाहता हूँ। I have a bike to be sold, बेचे जाने के लिए मेरे पास एक बाइक है। सोल्ड की स्पेलिंग ठीक लिखना है, एस ओ एल डी, ये एरर ठीक कर लीजिए, एस ओ एल डी लिखेंगे आप। सिक्सटीन देखिए, she received your gift, she was glad, उसने तुम्हारा उपहार प्राप्त किया। शी वाज ग्लेड, वह खुश थी, तुम्हारा उपहार प्राप्त करके वह खुश थी। She was glad to have received your gift, to have received your gift. तो टू के बाद हैव लगा लेते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा लेते हैं, ये भी एक टेक्निक होती है। शी वाज ग्लेड, वह खुश थी, टू हैव रिसीव्ड, प्राप्त करके, योर गिफ्ट, तुम्हारे उपहार को। फिर एक एग्जाम्पल और देखते हैं इस टाइप के वाक्य का। आई रिसीव्ड हिज लेटर, मैंने उसका पत्र प्राप्त किया। आई वाज ग्लेड, मैं खुश था, तो उसके पत्र को प्राप्त करके मैं खुश था। I was glad to have received, to have received his letter, उसके पत्र को प्राप्त करके।